पिछले वीडियो में हमने बताया था किस मसीन क्या है, ताइपस ऑप मसीन क्या है, और वाट इज कम्पीटर, अब चलते हैं फीचर्स आफ कम्पीटर, यानि कम्पीटर के क्या भी सेश्टाएं हैं या क्या गून हैं, जो फर्स्ट यूज इलक्रिसिटी टू वर्क है, यानि कम्पीटर को काम करने के लिए इलक्रिसिटी की जरूरी होती है, अगर इलक्रिसिटी नहीं रहती है, तो हमारा computer काम नहीं करेगा तो जोड़ा never make mistake वो कभी mistake नहीं करता है वर्क on your command वो यानि आप जो भी कमांड या उसको युजर जब भी कमांड देगा वो computer काम करेगा वर्क very fast वो जितना जो काम करता है वो बहुत तेजी से काम करता है, different types of work at same time यानि बिन बिन परकार के जो वर्क होते हैं, काम होते हैं, वो एक ही समय में कंप्यूटर काम करता है इट अस्टोर अ लार्ज अमाउंट अफ इन्फारमेशन, कोई भी सुचना आए, कोई भी डाटा, बहुत बड़ा बड़ा फाइल में अस्टोर करता है यह कट्बीद नख शुह हम् shift Dad's इसे जान के लोरे उर्फ CYC फेचर्स अफ कंपीट्र आप मेरे किसले वीडियो में बनता गया था vaso किouch अब चलते हैं benefits of computer benefits में सोता है लाव क्या उसमर संगत्र के लाव है जैसे इट नेवर इट शंटाया यह कभी हशकता नहीं है computer जितना भी चलता है सुबह से लेके साम तक, साम से लेके रात तक यानि 24 गहंटा आप चलाते हैं तो computer ठकता नहीं है It works very fast आप जितना भी सारा documents या किसी store करते हैं तो वो सारा बहुत तेजी से वह काम करता है It does not make mistakes वो आप जितना भी सारा काम करता है वो सुबह से लेके साम तक काम करता है लेकिन वो थोड़ा सा भी mistake नहीं करता है कभी भी mistake नहीं करता है It makes our work easy और यह काम जो है अपना काम जो है वो अस्चानी पुरुवक करता है It can यानि वो जो है कोई भी information कोई भी data वो क्या करता है अपने आप में बड़ा सा बड़ा data information यह सब क्या करता है अब चलते हैं होमवर्क कर होमवर्क है दिन तो होमवर्क में क्या है कि write five write three benefits benefits यानि आपको तीन benefits of computer के नाम लिखना है फिन दूसरा है write three features of computer तीसरा है write three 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 things three things do can computer do can work आपका लेशन first chapter खतम हो गया that's all thank you